Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
तो इस क्वेश्चन में हमें एक परफेक्टली reflecting plane bottom है एक वेसल का और उसमें पानी भरा हुआ है फोर बाई थ्री जिसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है और डेप्थ जो है d है। एक point source of light h distance ऊपर रख दिया जाता है। हमें पूछा गया है find the final distance of final image from water surface. ठीक, अब हम ये जानते हैं कि ये हमारा वेसल का बॉटम है कुछ इस तरह, और इसमें जो हमारा पानी भरा हुआ है वो d डिस्टेंस तक है कुछ इस तरह, और इसके ऊपर h हाइट पे हमारा पॉइंट सोर्स है। ये डिस्टेंस हमारा d है और ये डिस्टेंस हमारा h है। इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स हमें फोर बाई थ्री दिया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर जो पॉइंट है, यहाँ पे मिरर है असल में, तो इसके लिए हम जस्ट निकाल लेते हैं कि कितना शिफ्ट हुआ होगा नीचे या ऊपर की तरफ। तो यहाँ से रे जब पास होगी तो इतने मोटे लेंथ के लिए जो हमारा शिफ्ट होगा वो होगा t into one minus one by mu, यानी t minus t by mu. T क्या है हमारा d, ठीक, माइनस d बाई म्यू, और ये हो गया हमारा शिफ्ट, यानी कि ये डिस्टेंस जो हो गया वो हो गया d minus d by mu. अब ये डिस्टेंस कितना बचता है, h minus d minus d by mu, तो ये हो गया हमारा h minus d plus d by mu. तो ये डिस्टेंस भी हमारा निकल गया। अब प्लेन मिरर से कितना डिस्टेंस हो जाएगा, ये हो जाएगा ये प्लस ये, तो ये डिस्टेंस हमें पता है और ये डिस्टेंस में ऐड करना है, तो ये डिस्टेंस कितना है d है, तो इसमें हम प्लस d कर देंगे तो ये आ जाएगा हमारा प्लेन मिरर से डिस्टेंस, तो ये हो जाएगा हमारा h plus d by mu. तो ये डिस्टेंस हो गया हमारा h plus d by mu, यानी कि प्लेन मिरर जो है वो नीचे भी h plus d by mu distance पे जो है इमेज बनाएगा। अब हमें पूछा है कि distance of final image from water surface, तो ये हमारा वाटर सरफेस है और यहाँ से जो डिस्टेंस होगा वो हो जाएगा प्लेन मिरर से डिस्टेंस प्लस वाटर सरफेस का प्लेन मिरर से डिस्टेंस, डिस्टेंस d। ये हमारा आंसर है।